इतना ज़्यादा आज कोहरा पड़ रहा है कि कुछ भी नहीं दिख रहा है। तुम लोग कुछ दिख रहा है? मुझे तो कुछ भी नहीं दिख रहा है, सिर्फ वाइट वाइट दिख रहा है। ऐसा लग रहा है ना जैसे बर्फ़ गिर रही है। और जो आसपास वाला घर है वो भी नहीं दिख रहा है। जूम करूं? जूम करने का कोई फ़ायदा नहीं, वही चीज़ दिखेगी तो क्या फ़ायदा है। बाबू उधर मत जाना, नहीं तो चोट लग जाएगी। कुछ क्लियर है ही नहीं। बच्चों को तो फ़र्क ही नहीं पड़ा, बच्चे उसी में खेल रहे हैं। जाना मत बेटा बाहर आज, क्योंकि आज बहुत ठंड है। ये जो मेरे नेबर है ना, उनका घर थोड़ा थोड़ा दिख रहा है।
सो माय यूट्यूब फैमिली, आज mere yahan बनने जा रहा है ragda patties। तो मैं बताऊं आप लोगों को कि ये कैसे बनेगा। सबसे पहले छः से सात आलू ले लीजिए और उसे कुकर में डाल के दो से तीन सीटी मार दीजिए। ठंडा होने के बाद इसे अच्छे से मैश कर दीजिए ताकि इसमें कुछ भी लम्स बाकी ना रहे, मतलब इसमें कुछ भी गुठली बाकी ना रहे। खूब अच्छे से मैश होने के बाद इसमें डाल दीजिए ज़ीरा पाउडर, गरम मसाला पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हरा धनिया, हरी मिर्च, थोड़ा सा अदरक। नमक क्या बताऊं, नमक तो आप अपने हिसाब से डालिएगा। नमक हम लोग हल्का खाते हैं, इसीलिए मैं और नहीं बताना चाह रही। और फिर इन सब चीज़ों को मिलाने के बाद ना अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसकी छोटी-छोटी टिक्कियाँ बना लीजिए और अपने हाथ में ऑयल लगा लीजिए ताकि बनाते वक्त हाथ में चिपके नहीं। फ्राई करने के लिए आप कॉर्नफ्लोर भी ले सकती हैं और गेहूं का आटा भी, अगर कॉर्नफ्लोर ना हो तो। इससे क्या होगा कि आपकी टिक्कियाँ चिपकेगी नहीं। और यहाँ पे आप देख सकती हैं टिक्कियाँ चिपकी ही नहीं है कहीं और ना टूटी फूटी है। एक बात मैं आप लोग को और बताऊं, आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं और शैलो फ्राई भी। यहाँ पे तैयार हो रहा है रगड़ा। आप इसे रगड़ा कहिए, छोला कहिए, सब बात एक ही है। छोले में प्याज नहीं डाली गई है। ऑयल डालने के बाद डाल दिया गया है टमाटर, हरी मिर्च, अदरक, थोड़ी सी हल्दी, धनिया, आमचूर पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च। इन सब चीज़ों को होने के बाद इसमें डाल दिया गया है छोले को। फ्राई करते वक्त प्याज को इसलिए नहीं डाला गया था क्योंकि प्याज को ना ऊपर से गार्निश किया जाएगा। प्याज, हरी मिर्च, हरा धनिया और फिर इसमें डाल दीजिए थोड़ा सा लेमन जूस।
ये आपकी मर्ज़ी है। और ये है लाल वाली चटनी। लाल वाली चटनी के लिए लेना है तीन से चार लाल मिर्च। अगर आपके पास कश्मीरी मिर्च है तो और अच्छी बात है। दो टमाटर, दस से बारह लहसुन की कलियाँ, लेमन जूस और नमक आपके मुताबिक, और इसे पीस लीजिए। हरी चटनी। हरी चटनी के लिए लेना है दो से तीन हरी मिर्च, हरा धनिया और चार से पाँच लहसुन की कलियाँ। और यहाँ पे है दही। दही में अगर आप थोड़ी सी शक्कर डाल देंगे ना तो आपको मीठी चटनी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। लाल वाली चटनी हुई या फिर इमली की चटनी, जो भी डालना चाहें। हरी चटनी, दही, आलू की टिकिया, छोला, लाल वाली चटनी और भटूरा, ये सब तैयार हो चुका है। सबसे पहले एक बाउल लेंगे और उसमें डालेंगे छोला, आलू की टिकिया, प्याज, टमाटर, हरा धनिया, थोड़ी सी लाल वाली चटनी। फिर डाल दीजिए दही को। और एक बात मैं आप लोगों को और बताऊं कि दही में हम लोगों ने शक्कर डाल दिया है, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं, तो इसलिए लाल वाली चटनी डालने की ज़रूरत नहीं है। और फिर डाल देना है हरी चटनी। ragda patties तैयार हो चुका है, जिसमें है छोला, आलू की टिकिया, दही, प्याज, हरी मिर्च, हरा धनिया, टमाटर, हरी चटनी और लाल वाली चटनी। अगर आप चाहें तो नमकीन भी डाल सकते हैं, अपनी अपनी मर्ज़ी है, हम लोग नहीं डाले हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे मैं यूट्यूब फैमिली? उम्मीद है कि बखैर होंगे। अल्लाह का करम है कि मैं भी बखैर हूँ। ठंड तो बहुत बढ़ गई है और बहुत ज़्यादा कोहरा पड़ रहा है। क्या कर रहे हो बेटा? चलो इधर आ। और मैं यहीं से करूँगी अपने वीलॉग का एंड, क्योंकि <laughs> अरे उधर मत जाओ, गिर जाओगे। तो बहुत ज़्यादा परेशान कर दिया और ये डर है कि अभी कहीं गिर जाए तो परेशानी होगी। फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।